आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं CGPSC यानी छत्तीसगढ़ लोक सेवा आयोग द्वारा लिए जाने वाले Chhattisgarh forest service combined examination 2020 की। इस एग्ज़ाम में टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी है 178 और यहाँ पे आपको सैलरी मिलेगी 38,100 रुपीज़ से लेकर के 56,100 रुपीज़ तक। और इसके लिए एलिजिबिलिटी है ग्रेजुएशन यानी कि स्नातक। इसके अलावा और भी जो इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशंस हैं इस रिक्रूटमेंट एग्जाम से जुड़ी हुई, उन सभी को हम एक एक करके आगे इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। Job Ping में ना सिर्फ आपको लेटेस्ट जॉब इन्फॉर्मेशंस मिलती है, इनफैक्ट इन रिक्रूटमेंट एग्जाम्स को क्लियर करने के लिए आपको जिन भी रिसोर्सेज की रिक्वायरमेंट है वो सब कुछ आपको यहीं इस चैनल पे मिलेगा। तो अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं या आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो please consider subscribing. Chhattisgarh forest service combined examination 2020 के डिटेल्स को देखने के लिए हम आए हैं CGPSC के होम पेज पे। यहाँ पर आपको ये जो सेक्शन दिख रहा है, यहाँ पे आप एडवर्टीजमेंट वाले सेक्शन पे जैसे ही क्लिक करोगे तो आपके सामने ये पेज ओपन होगा। इस पेज पे सबसे ऊपर आपको दिखाई पड़ रहा है advertisement for Chhattisgarh forest service combined examination 2020। ये इस एडवर्टीजमेंट का लिंक है। इस पे क्लिक करके हम इसके एडवर्टीजमेंट ऑफिशियल नोटिफिकेशन को ओपन करेंगे और सारी डिटेल्स को एक एक करके देखेंगे। चलिए, हमने छत्तीसगढ़ लोक सेवा आयोग द्वारा जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है छत्तीसगढ़ वन सेवा संयुक्त परीक्षा 2020 यानी Chhattisgarh forest service combined examination 2020 का ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन ओपन कर लिया है। इसमें सबसे पहली जो डिटेल हमारे सामने है वो है इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन कब से शुरू हो रहा है। तो ये शुरू हो रहा है 16 जून 2020 से, 16/6/2020। 16 जून 2020 को टाइमिंग क्या रहेगी, दोपहर 12 बजे। और इसकी लास्ट डेट क्या रहेगी, 15 जुलाई 2020, टाइमिंग रहेगी ग्यारह बजकर उनसठ मिनट तक, वो भी रात को। तो ये बहुत ज़रूरी चीज़ है। ऑनलाइन आवेदन करने के लिए आपको एक महीने का समय मिल रहा है, 16 जून से लेकर के 15 जुलाई तक का। इस बीच में इस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। एक और इम्पॉर्टेंट डिटेल जो जनरली अभी के एग्ज़ाम्स के साथ, रिक्रूटमेंट एडवर्टीजमेंट के साथ नहीं आ रही है, वो है इसका रिटर्न एग्जामिनेशन का डेट जो है 20 सितंबर 2020 का। तो ये एक बहुत अच्छी चीज़ है, कम से कम इससे हमको डेफिनेट पता चल जा रहा है कि एग्ज़ाम कब होने वाला है और आगे क्या शेड्यूल है इसका। अभी बहुत सारे एग्ज़ाम्स में ये एग्जामिनेशन डेट स्टार्टिंग में डिक्लेयर नहीं की जाती है। तो चलिए, इसके बाद ये सबसे इंपॉर्टेंट डिटेल थी, इसमें से आगे और क्या ज़रूरी चीज़ें हैं जो हमको जानना है। तो नेक्स्ट जो ज़रूरी चीज़ आती है इस नोटिफिकेशन में वो है, इसमें आप ऑनलाइन अप्लाई किए और अगर आपसे कोई गलती हो जाती है तो उसको कैसे सुधारना है। तो जो त्रुटि सुधार का काम होगा वो एप्लीकेशन के लास्ट डेट के बाद 18 जुलाई 2020 को दोपहर 12 बजे शुरू होगा और चलेगा 24 जुलाई 2020 को रात को ग्यारह बज के उनसठ मिनट तक। अब इसमें एक और बहुत ज़रूरी चीज़ आपको ध्यान में ये रखना है कि आप त्रुटि सुधार का काम सिर्फ एक बार कर सकते हैं और सिर्फ ऑनलाइन ही कर सकते हैं। तो इस बात का बहुत अच्छे से ध्यान रखिएगा। सबसे पहली बार तो अप्लाई करते समय ध्यान रखिएगा और फिर अगर कुछ करेक्शन करना है तो सिर्फ एक ही बार कर सकते हैं, इस चीज़ का भी आपको अच्छे से ध्यान रखना है। यहाँ पे करेक्शन की फ़ीस के बारे में कुछ मेंशन किया गया है, जिसके बारे में एक डिटेल्ड वीडियो हमने ऑलरेडी बनाया हुआ है। लिंक आपको मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में और आई बटन में, आप वहां से उस वीडियो को एक बार देख लीजिएगा त्रुटि सुधार करने के पहले। चलिए अब जो अच्छी चीज़ है एक हम देख लेते हैं, जो पोस्ट डिस्ट्रीब्यूशन दिया हुआ है, नंबर ऑफ पोस्ट कितनी आई है वो देख लेते हैं। तो पद का नाम, यहाँ पे दो पोस्ट की रिक्वायरमेंट रिक्रूटमेंट होनी है। यहाँ पे हम देखेंगे सबसे पहले सहायक वन संरक्षक। सहायक वन संरक्षक का दो टाइप का वैकेंसी है, एक रेगुलर और एक बैकलॉग। तो रेगुलर वैकेंसी में अगर हम देखें तो यहाँ पे बाइफर्गेशन आप देख सकते हैं, अनरिजर्व के लिए आठ पोस्ट है, अनुसूचित जाति के लिए तीन पोस्ट है, अनुसूचित जनजाति के लिए छः पोस्ट है और अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए दो पोस्ट है। उसी तरीके से ये फीमेल कैंडिडेट्स के लिए है। इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि सिर्फ छत्तीसगढ़ स्टेट के जो मूल निवासी हैं उन्हीं फीमेल कैंडिडेट के लिए ये जो पोस्ट है ये रिजर्व रहेंगी। मतलब ये इतना सेक्शन सिर्फ छत्तीसगढ़ के महिला सदस्यों के लिए, महिला कैंडिडेट्स के लिए रहेगा। उसमें अनारक्षित के लिए दो पोस्ट है और अनुसूचित जनजाति के लिए दो पोस्ट है। उसके बाद निःशक्त जनों के लिए रेगुलर में कोई वैकेंसी नहीं है। टोटल वैकेंसी का योग बनता है उन्नीस। और उसके बाद बैकलॉग की अगर बात करें तो यहाँ पर बैकलॉग का टोटल जो बनता है वो बनता है दो। और इस पोस्ट के पोस्ट के लिए सहायक वन संरक्षक के लिए जो आपका सैलरी रहेगा वो रहेगा fifty six thousand one hundred rupees का। अब यहाँ पे एक और ज़रूरी चीज़ मेंशन कर दूँ मैं आपको, यहाँ पर छत्तीसगढ़ के जो मूल निवासी रहेंगे सिर्फ उन्हीं को आरक्षण का लाभ मिलेगा। तो अगर आप छत्तीसगढ़ के मूल निवासी हैं और इन तीन कैटेगरी में से या फिर आप फीमेल कैंडिडेट हैं तो ही आप आरक्षण का फ़ायदा उठा सकते हैं। और अनारक्षित कैंडिडेट को तो वैसे कोई फ़ायदा नहीं मिलता है। और एक और बात यह हो जाती है कि अनारक्षित कैंडिडेट के लिए जितने पोस्ट हैं उन्हीं पोस्ट के लिए बाहर के जो दूसरे स्टेट के लोग हैं वो भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं, तो वो सिर्फ इन्हीं पोस्ट के लिए ही अप्लाई कर सकते हैं। दूसरे स्टेट के कैंडिडेट्स अगर अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग या किसी भी तरीके की कैटेगरी के हों, लेकिन उनको आरक्षण का लाभ नहीं मिलेगा। आरक्षण का लाभ सिर्फ और सिर्फ छत्तीसगढ़ के मूल निवासियों को यहाँ पे मिलने वाला है। तो ये हो गई बात रिजर्वेशन से जुड़ी हुई। अगले पोस्ट की डिटेल देखते हैं जो है वन क्षेत्रफल। यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी इसके लिए अनरिजर्व में देखें तो 66 है, अनुसूचित जनजाति में 19 है, अनुसूचित जनजाति में 50 है और अन्य पिछड़ा वर्ग में 22 है। फीमेल कैंडिडेट की बात करें तो आरक्षित में 19 है, अनुसूचित जनजाति में 5 है, अनुसूचित जाति में पाँच है, सॉरी, अनुसूचित जनजाति में पंद्रह है और अन्य पिछड़ा वर्ग में छः है। तो टोटल नंबर ऑफ टोटल योग जो आता है वो आता है 157। और अगर हम इन दोनों पोस्ट को कंबाइन कर दें, सहायक वन संरक्षक और वन क्षेत्रपाल को, तो ये टोटल आ जाता है 178। एक बहुत बड़ा नंबर है, एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। यहीं पे हम वन क्षेत्रपाल की क्षेत्रपाल की बात करें तो यहाँ पर आपको सैलरी रहेगी thirty eight thousand one hundred rupees। तो आप यहीं से समझ सकते हैं इस जॉब की प्रोफाइल कितनी अच्छी है। आपको सैलरी भी बहुत बढ़िया मिल रही है और साथ में अपॉर्चुनिटी भी अच्छी खासी है यहाँ पर। अब अगली जो ज़रूरी चीज़ आती है, इसमें आ जाती है आवश्यक शैक्षणिक अर्हताएं। आवश्यक शैक्षणिक अर्हताएं के अंतर्गत क्या आता है, इसमें एक्चुअली में ये फॉरेस्ट की जॉब है तो यहाँ पर एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के अलावा फिजिकल क्वालिफिकेशन भी चाहिए रहेगा। तो पहले हम देखेंगे शैक्षणिक अर्हताएं, educational qualification, and then we'll move on to शारीरिक मापदंड। ठीक है, तो अब ध्यान से सुनिएगा, ये बहुत ज़रूरी है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में सबसे पहला पॉइंट है यहाँ पर कि आपको निम्नलिखित विषयों यानी कि जीव विज्ञान, फिजिक्स या केमिस्ट्री में से कम से कम किसी एक सब्जेक्ट के साथ हायर सेकेंडरी या समकक्ष परीक्षा उत्तीर्ण होना चाहिए। मतलब बारहवीं आपका फिजिक्स, केमिस्ट्री या फिर जियोलॉजी में से होना चाहिए, बायोलॉजी में से होना चाहिए। ठीक है, आपको बेसिकली साइंस बैकग्राउंड का होना है, ये ज़रूरी बोला जा रहा है इसमें। इनमें से कोई भी एक सब्जेक्ट आपका होना चाहिए। आप मैथमेटिक्स के रहेंगे तो आपको फिजिक्स केमिस्ट्री रहेगा ही साथ में, अगर आप बायो के हैं तो भी फिजिक्स केमिस्ट्री साथ में रहेगा। तो अगर आप साइंस बैकग्राउंड से रहेंगे तो आपके लिए कोई परेशानी नहीं है। तो सबसे पहली क्वालिफिकेशन ये है कि आपको ट्वेल्थ में साइंस बैकग्राउंड का होना चाहिए। दूसरा जो आता है ग्रेजुएशन का, ग्रेजुएशन में बोला जा रहा है कि आपको निम्नलिखित विषयों में, मतलब कौन-कौन से सब्जेक्ट में आपको ग्रेजुएट होना है, ग्रेजुएशन होना चाहिए, किन किन सब्जेक्ट में होना चाहिए। तो यहाँ पर है सबसे पहले कृषि, वनस्पति शास्त्र, कंप्यूटर अनुप्रयोग स्लैश विज्ञान, पर्यावरण विज्ञान, वानिकी, भूविज्ञान, बागबानी, मैथमेटिक्स, सांख्यिकी, भौतिकी, पशु विज्ञान, प्राणी शास्त्र, इनमें से कम से कम एक सब्जेक्ट के साथ आपको स्नातक यानी ग्रेजुएट होना चाहिए या फिर इसके इक्विवेलेंट की आपके पास डिग्री होनी चाहिए। एक चीज़ और है यहाँ पे, अभियांत्रिकी स्लैश तकनीकी के किसी भी शाखा में विषय में स्नातक या समकक्ष होना चाहिए। मतलब इंजीनियर्स, किसी भी ब्रांच के इंजीनियर्स भी इस रिक्रूटमेंट के लिए एलिजिबल रहेंगे। तो अगर आपने अबव मेंशन सब्जेक्ट में से किसी में ग्रेजुएशन किया है या फिर आप इंजीनियरिंग ग्रेजुएट हैं तो आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो ये एजुकेशनल क्वालिफिकेशन हो गई। अब आते हैं हम फिजिकल क्वालिफिकेशन की तरफ। शारीरिक मानदंड जो है वो ये मिनिमम है, इससे ऊपर ही होना चाहिए आपका। तो सबसे पहले हम हाइट की बात कर लेते हैं। यहाँ पे पांच शारीरिक मानदंड मेंशन किए हुए हैं, इसमें कैटेगराइज है, आपको बताता हूँ डिटेल में क्या है ये। सबसे पहले ऊंचाई की बात करते हैं। ऊंचाई में कैटेगरी के हिसाब से बोल रहा है ये, अनरिजर्व्ड और अनुसूचित जाति और ओबीसी के लिए बोल रहा है। ऊंचाई कितनी होनी चाहिए, जो मेल कैंडिडेट है उनके लिए 163 सेंटीमीटर होना चाहिए और फीमेल के लिए 150 सेंटीमीटर होना चाहिए। अब दूसरा अनुसूचित जनजाति के लिए हाइट का जो क्वालिफिकेशन है वो अलग है, उसमें आपको जो मेल कैंडिडेट रहेंगे उनको 152 सेंटीमीटर तक रहेगा और फीमेल कैंडिडेट के लिए 145 सेंटीमीटर तक मिनिमम हाइट होनी चाहिए। तब तीसरा जो कैटेगरी आता है वो आता है चेस्ट का, सीना। सीना एटलीस्ट 79 सेंटीमीटर मेल कैंडिडेट के लिए और 74 सेंटीमीटर फीमेल कैंडिडेट के लिए। फोर्थ में आपको बोलता है कि चेस्ट जो आपका फूलना चाहिए, सीना जो न्यूनतम फूलना चाहिए वो कम से कम पाँच सेंटीमीटर आपको फूलना चाहिए मेल और फीमेल दोनों कैंडिडेट के केस में। उसके बाद फिर पांचवा जो है ये थोड़ा सा हैवी चीज़ है, यहाँ पे शारीरिक क्षमता परीक्षण है। इसमें आपको चार घंटे पैदल चलना है, डिस्टेंस कवर करना है मेल कैंडिडेट को 26 किलोमीटर और फीमेल कैंडिडेट को 16 किलोमीटर। तो ये क्योंकि फॉरेस्ट की जॉब है तो आप समझ सकते हो ये सारी चीज़ें बहुत ज़रूरी है। अगर इस पर आप क्वालिफाई नहीं कर पाएंगे तो आप वैसे ही जॉब के लिए एलिजिबल नहीं रहेंगे। और एक्चुअली में अगर किसी तरीके से कर जाते हैं और क्वालिफाई कर जाते हैं कहीं चीटिंग करके कुछ करके, लेकिन आगे चल के आप अपनी जॉब कर नहीं पाएंगे क्योंकि आपको उसी कंडीशन में फॉरेस्ट के अंदर काम करना है। तो ये सारी चीज़ें बहुत कंपलसरी है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन और फिजिकल क्वालिफिकेशन, इन दोनों के बिना आप आगे बढ़ नहीं सकते। मेक श्योर आप ये सारी चीज़ें के लिए क्वालिफाइड हैं तभी आप इसके लिए अप्लाई करिएगा। नेक्स्ट बात कर लेते हैं प्रोबेशन पीरियड की। तो हमेशा की तरह स्टैंडर्ड है, टू इयर्स का प्रोबेशन पीरियड रहेगा इसमें। अब यहाँ पे कुछ ज़रूरी बातें हैं जो लगभग हर एग्ज़ाम के लिए अप्लाई होता है, मगर फिर भी मैं मेंशन कर देता हूँ क्योंकि ये बहुत ज़रूरी चीज़ें हो जाती हैं। आपकी जो भी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है, एक्सपीरियंस है या किसी भी तरीके का दूसरा आपके पास सर्टिफिकेशन है, कुछ भी आपका जो क्वालिफिकेशन है उसका जो सर्टिफिकेट है वो इस फॉर्म के लास्ट डेट से पहले तक आपके पास होना चाहिए, तभी ये एक्सेप्टेबल होगा, अदरवाइज़ रिजेक्ट कर दिया जाएगा आपका वो जो क्वालिफिकेशन है उसको एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। उसके बाद ऑनलाइन एप्लीकेशन आपको करना है। ऑनलाइन एप्लीकेशन करते समय आपको किसी भी तरीके का सर्टिफिकेट प्रोड्यूस नहीं करना है, उस टाइम पे आपको नहीं देना है, सिर्फ आपको डिटेल्स अपनी फिल आउट करनी है। अब बात कर लेते हैं एज लिमिट की, निर्धारित आयु सीमा क्या रहेगी। तो आयु का जो गणना है वो करेंगे एक एक दो हज़ार बीस को। आयु की गणना एक एक दो हज़ार बीस को होनी है, जिसमें मिनिमम एज इक्कीस साल होनी चाहिए और मैक्सिमम एज तीस साल की होनी चाहिए। लेकिन अगर आप छत्तीसगढ़ स्टेट से बिलोंग करते हैं, मूल निवासी हैं यहाँ के, तो आपको मैक्सिमम एज में छूट मिलेगी तीस साल की जगह चालीस साल तक की। उसके अलावा छत्तीसगढ़ शासन की तरफ से जो नियम है छूट के लिए, उम्र में जो छूट दी जाती है वो उसी तरीके से रहेंगे। ये पूरी डिटेल्स यहाँ पे लिखा हुआ है, नोटिफिकेशन का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप चाहें तो एक बार रेफ़र कर सकते हैं। अदरवाइज़ कोई डाउट होने पे आप हमेशा की तरह हमसे हमारे कमेंट सेक्शन पे पूछ सकते हैं, हम आपके जो भी डाउट्स होगा उसका जवाब आपको कमेंट सेक्शन पे ही दे देंगे। मैं डिटेल में इसीलिए नहीं जा रहा हूँ क्योंकि ये हर एग्ज़ाम में कॉमन रहता है, स्टेट गवर्नमेंट की पॉलिसी है, उसी के हिसाब से ही आपको जो भी रिजर्वेशन में एज रिलैक्सेशन दिया जाता है वो उसी के हिसाब से रहता है। आयु सीमा की गणना जैसा कि मैंने आपको बताया एक एक दो हज़ार बीस को ही किया जाएगा। इस डेट पे आपकी जो एज रहेगी, जो मिनिमम एज इक्कीस साल और तीस साल के बीच में और छत्तीसगढ़ निवासी होने पे चालीस साल, तो वो इसी डेट पे कैलकुलेट किया जाए। नेक्स्ट बात कर लेते हैं चयन प्रक्रिया की। सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा? तो सिलेक्शन प्रोसेस के लिए इन्होंने बताया हुआ है कि यहाँ पर आपका रिटन टेस्ट होगा और फिर इंटरव्यू होगा। ये दो स्टेज का है आपका, एक बार आपको रिटन टेस्ट होगा और फिर इंटरव्यू होगा। एग्जाम पैटर्न नीचे दिया हुआ है। एग्जाम पैटर्न के लिए हम एक सेपरेट वीडियो बनाएंगे। एग्जाम पैटर्न और सिलेबस हम आपको उस वीडियो में डिटेल में एक्सप्लेन करेंगे, कि आपको सारी जानकारी मिल जाएगी उसमें। तो इस वीडियो के बाद आपको अगला वीडियो एग्जाम पैटर्न और सिलेबस का भी आ, मिल जाएगा इस एग्ज़ाम के लिए। एग्ज़ाम सेंटर की बात करें तो एग्ज़ाम सेंटर रायपुर, दुर्ग, भिलाई, जगदलपुर, अंबिकापुर एवं बिलासपुर में होने वाला है। अब बात कर लेते हैं इस एप्लीकेशन के लिए फ़ीस क्या रहेगी। तो इसके लिए फ़ीस दो टाइप का है कैटेगरी के हिसाब से। अगर आप रिजर्व कैटेगरी के हैं तो थ्री हंड्रेड रुपीज़ आपको लगेगा, अनरिजर्व कैटेगरी के हैं तो फोर हंड्रेड रुपीज़ का रहेगा। अगर आप छत्तीसगढ़ स्टेट से बाहर के कैंडिडेट हैं और रिजर्व कैटेगरी में आते हैं तो क्योंकि आप छत्तीसगढ़ के नहीं हैं इसलिए इस पोस्ट के लिए आपको रिजर्व कैटेगरी में कंसीडर नहीं किया जाएगा। तो you have to appear as unreserved candidate, तो आपको जो फ़ी भी है वो भी आपको फोर हंड्रेड रुपीज़ यहाँ पर पे करना पड़ेगा। इस एग्ज़ाम से जुड़ी हुई किसी भी तरीके की जानकारी के लिए आप हमसे हमारे कमेंट सेक्शन पे पूछ सकते हैं। इस एग्ज़ाम को हम हमारे इस चैनल पे कम्प्लीटली कवर करने वाले हैं, तो आपने अभी तक सब्सक्राइब अगर नहीं किया है हमारे चैनल को तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। स्टडी मटेरियल इस एग्ज़ाम से जुड़े हुए आपको लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और रिलेटेड वीडियोस के भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप वहां से उन चीज़ों को रिफ़र कर सकते हैं। अगले वीडियो में हम आपको इसका एग्ज़ाम पैटर्न और सिलेबस भी बता देंगे। रही बात इस एग्ज़ाम के लिए आपको अप्लाई कैसे करना है, तो उसके लिए भी डिटेल में वीडियो हम आपको बना करके दे देंगे। कमेंट सेक्शन पे अगर आप चाहते हैं हम कि हम वीडियो बनाएं तो एक बार बोलिएगा ज़रूर हमसे। Thank you for watching, hope to see you in our next video. Till then take care guys.